वो लोग शादी हॉल में पहुंचे तो वहाँ उनको हाथों हाथ लिया गया। अज़लान उन लोगों को छोड़कर मर्द हज़रात की तरफ चला आया।
वाह, अगर आज कुछ और मांगता तो वो भी मिल जाता।
अभी वो अपने साथ कुछ लोगों के साथ खड़ा महव गुफ्तगू था कि अपने पीछे हशम की आवाज़ सुनकर अज़लान को खुशगवार हैरत से मुड़ा था।
तुम?
आज हशम से गले मिलने में उसने खुद पहल की थी। हशम और भी जोश से उससे लिपटा था।
तुम यहाँ कैसे?
उससे अलग होते हुए अज़लान ने खुशदिली से पूछा।
क्यों अज़लान भाई, मैं नहीं आ सकता? शादी का खाना मेरे लिए क्या शजरे ममनू है?
जितनी सादगी से उससे पूछा था उतनी ही शोखी से हशम ने आंखों में शरारत भरे उसे देखा था।
उफ लड़के, तुम बहुत बोलते हो। सीधी सी बात का सीधा सा जवाब दिया करो।
उसकी शोखी पर अज़लान ने मसनूई खफगी से उसे घूरा।
अज़लान भाई, आप कब से खुद को बुजुर्गों में शामिल करने लगे हैं?
हशम ने मुंह बनाकर कहा।
क्या मतलब?
अज़लान ने आबरू सुकड़ कर इस शरारती लड़के को देखा।
मतलब ये कि आप खुद जवान हैं और मुझे छोटे लड़के कह कहकर शर्मिंदा किया करते हैं।
उसके इसी शोखी अंदाज पर अज़लान ने दिल से हंस दिया। हशम से उसकी अब तक जितनी भी मुलाकातें हुई थीं, हर मुलाकात में अज़लान उसकी जोली तबीयत की वजह से बिला वजह हंस पड़ा था।
मेरे लिए तुम हानि की तरह हो लड़के।
अज़लान ने बड़े प्यार से उसके सलीके से बनाए गए बाल ही बिगाड़ दिए।
हानि की तरह? अज़लान भाई, मैं हानू और आशु से तीन साल बड़ा हूँ, अब मुझे बच्चा मत समझें।
एक तो छोटा बच्चा समझना, ऊपर से बाल बिगाड़ने पर वो रूठ कर उसे देखने लगा।
अच्छा तो हशम भाई साहब बताइए आप यहाँ कैसे?
इस बार अज़लान ने शरारत से उसके आगे झुककर कहा।
That's good, ये बात हुई।
वो खुश हो गया तो अज़लान को फिर से हंसी आई थी।
मेरी मौजूदगी की वजह ये है कि मेरी मामा के साले के बेटे की बारात है, तो मुझे और आशु को उनके बेहद इसरार पर आना पड़ा। और आप?
हशम ने तफसील से बताकर उससे भी पूछ लिया।
मुझे लड़की वाला समझ लो।
वो हल्के से मुस्कुराया।
कैसे?
हशम को इतने से कहाँ तसल्ली होनी थी।
मेरी अम्मा जान, I mean दादी के भाई के पोती की शादी है तो इसलिए।
अज़लान ने भी आने की वजह बताई।
तब तो हम रिश्तेदार हो गए, मिलाइए हाथ।
इस बार अज़लान ने हंसते हुए उसके हाथ पर अपना हाथ मारा। अम्मा जान, ये आशु है, मेरी बेस्टी। हानिया अरूशा का हाथ पकड़े हुए अपनी फैमिली से मिलाने के लिए भागी चली आई। वहाँ अम्मा जान के साथ माँ जी भी बैठी हुई थी। उनकी निगाहें भी एक पल को उस हसीन चेहरे पर टिक सी गईं। अरूशा ने जल्दी से सलाम किया था। माशाअल्लाह, बहुत हसीन है, अल्लाह नज़र बद से बचाए। अम्मा जान ने सलाम का जवाब देकर तारीफ़ भी कर दी और दुआ भी दे दी। जी, मैं तो बचपन से हसीन हूँ और नज़र बद से तो दूर ही रहती हूँ। वो आराम से अम्मा जान के पास बैठकर शुरू हो गई। माँ जी ने संजीदगी से उस लड़की को देखा। उसके बोलने में कोई बनावट या उतराहट नहीं थी, बल्कि बहुत मासूमियत थी। आशु, ये मेरी अम्मा जान, ये माँ है। हानी ने हंसते हुए अम्मा जान और माँ जी के शाने पर झुक कर अपनी बेस्टी को देखा। अल्लाह, कितनी क्यूट हैं आप।
वो सफ़ेद बालों वाली अम्मा जान के रुई से गाल को छूकर बच्चों जैसी शोखी से चहकी। अम्मा जान तो हंस पड़ी, मगर माँ जी संजीदगी से बस उसे देख रही थी। आप ऐसे तो मत देखिए, मैं आपकी भी तारीफ़ कर देती हूँ। आप भी बहुत प्यारी हैं, बिल्कुल खड़ूस असलान जी। उफ। अरूशा ने अपनी ज़ुबान दांतों तले दबा ली। हानिया ने अपनी पेशानी पर हाथ मार लिया और माँ जी की पेशानी पर बल पड़ गए। कोई उनके बेटे की बुराई करे, वो फ़ौरन उसके दुश्मन हो जाती थी।
लड़की, मेरा बेटा बिल्कुल खड़ूस नहीं, वो बस संजीदा है, फजूल बोलने का तो बिल्कुल आदी नहीं।
उन्होंने अपने महसूस लहबो लहजे में कहकर अरूशा की तबीयत साफ़ करनी चाहिए। हाँ वही तो। अरूशा उनके गुस्से पर पूरे जोश से बोली, वही तो, वो बहुत अच्छे हैं, संजीदा हैं, शहजादे जैसे हैं, और फजूल क्या, वो तो बोलते ही नहीं। जब जब देखो बोलना चाहते तो एक तो देखते नहीं, उस पर से देख भी लें तो आंखें माथे पर टिकी होती हैं। वो बड़बड़ करती हाथ नचा नचा कर कह रही थी। अम्मा जान बामुश्किल मुस्कुराहट दबाए हुई थी और माँ जी बस उसे घूरने पर इक्तफ़ा कर रही थी। आशु चल दुल्हन से मिलते हैं। इससे पहले कि वो माँ जी को बम की तरह फटने पर मजबूर कर देती, हानिया ज़बरदस्ती मुस्कुराती उसका बाजू पकड़कर उसे उठा ले गई। प्यारी बच्ची है। उन दोनों के जाते ही अम्मा जान ने पास बैठी बहू से राय ली। प्यारी, बोलने तक में सोचती नहीं, अगर मेरी बहू बन जाए ना तो दो दिन में सुधार दूँ। वो चलकर इस तरह बोली कि अम्मा जान बस मुस्कुराकर दूसरी तरफ मुतवज्जह हो गई। स्टेज पर रस्में शुरू हो चुकी थीं, काफ़ी लोग वहीं जमा हो गए थे। अरूशा एक तरफ खड़ी इंजॉय करती हानिया का हाथ खींच खांच कर उसे वहाँ से एक कोने में लेकर आ गई। क्या हुआ है, इतनी प्यारी रस्में हो रही थीं। हानिया को शादियों में होने वाली रस्में बहुत पसंद थीं, वो फुल इंजॉय कर रही थी। ऐसे में अरूशा का ज़बरदस्ती खींच लाना वो खफा हुई। मुझे वॉशरूम जाना है, चलना साथ। अरूशा ने उसके गले में बाहें डालकर हानिया की हफकी दूर कर दी। नई जगह पर आने जाने से अरूशा ज़रा घबराती थी। अच्छा चलो। हानिया उसका हाथ थाम कर एक तरफ को चल दी। अरूशा मायनी हेजी से मुस्कुराती उसके साथ हो ली। वो दोनों एक तरफ बने वॉशरूम से पहले कॉरिडोर से गुजरी। अरूशा ने एकदम से हानिया को फिर से खींचकर एक तरफ बने डोर से हॉल की पिछली तरफ ले आई। हानिया बेचारी बस हैरान परेशान सी उसके साथ खींची चली आई। लो ले आई तुम्हारी मोटी जान को, अब मेरी जान मत खाना। अरूशा ने सुनसान सी जगह पर बेचैनी से उन दोनों की राह देखते हशम की तरफ हानिया को धकेल दिया। हशम ने फ़ौरन उसे बाहों में भर लिया। आशू की बच्ची इससे लाई थी मुझे। वो दोनों बहन भाई की मिली भुगत पर खफा होती अपने आप को हशम की बाहों से आज़ाद करने की कोशिश करने लगी।
होने वाली पहलवान मिसेस, बहुत देर से तुम्हें दूर दूर से देखकर मेरा दिल मचल गया था बस।
हशम शोखी से कहता उसे आज़ाद कर गया। संभालो अपने दिल को, सब यही हैं, बदतमीज़ कहीं के।
हानिया उससे दूर होती तभी तभी दोनों को देखती अंदर जाने लगी थी कि अरूशा ने फिर से उसके दोनों बाजू दबोच कर उसे मुस्कुराते हशम की तरफ धकेला। ज़्यादा ड्रामे मत करो, मेरे भाई को खुश करके आना। वो उसे आंख मारकर हशम की तरफ मुस्कुराहट उछाल कर अपना शरारा सूट संभाल कर पकड़ती तेज़ी से भागी थी, वरना हानिया उसके बाल ही नोच डाल दी। उफ, किधर चली आई मैं। अभी तक हानिया के साथ ही घूम फिर रही थी। रास्ते भूलने में वो नंबर वन थी, अब भी भूल गई कि किधर से किधर मुड़ना है। अल्लाह का नाम लेकर वो एक तरफ दिखते दरवाजे की तरफ बढ़ी थी। वो भी मुड़ी ही थी कि एकदम सामने से आते मजबूत तवाना वजूद से बुरी तरह टकरा गई। असलान में मोबाइल कान में लगाए अपनी धुन में था। सामने आते अरूशा को देखा ही नहीं। बेध्यानी में हुई इस टक्कर के नतीजे में दोनों ही गिरते कि असलान ने अपने आप को संभालने के साथ ही अरूशा की कमर थाम कर उसे गिराने से बचाया। अरूशा ने सख्ती से उसका कंधा दबोच लिया और असलान ने उसकी कमर में हाथ डाले हुए उसे संभाला हुआ था। उसके सीने से लगते ही अरूशा के पूरे वजूद में अजीब सी सरहन दौड़ी गई। उसके मजबूत बाजू की पकड़ कितनी हिफाजत भरी थी।
आंखें खोल कर चला करो।
असलान उसी कमर से अपने हाथ हटाकर उसे सीधा कर चुका था। क्या मैं आंखें बंद करके चलूँगी? आंखें पूरी खुली थीं, मगर पता नहीं कहाँ से आप आ गए। वो अब भी उसके शानों पर रखी शॉल मुट्ठी में दबोचे हल्की से देख रही थी।
ओके, मेरी गलती। अब मुझे छोड़ने की ज़हमत करेंगी आप?
वो पेशानी पर बल लिए उससे बोला तो उसे एहसास हुआ कि वो अब भी उसके बेहद करीब थी। मुझे कोई शौक नहीं आपको पकड़ने का, बस मैं आपकी शॉल के डिज़ाइन देख रही थी। सोच रही हूँ ऐसी ही शाल हशम के लिए ले लूँ। शर्मिंदा तो उसे क्या होना था, और भी बेवकूफ़ी दिखाते हुए उसकी शॉल को देखकर बोली,
ज़हमत करके आप दूर हटिए, मैं शॉल ही आपको दे देता हूँ।
असलान के बेजार लहजे पर वो मुंह टेढ़ा करके दूर हटने ही लगी, मगर हाथ में पहने गए कंगन के मोती उसे कुर्ते के धागे में फंस गए थे।
अब ये क्या?
वो और भी बेजार हुआ। अब ये तो फंस गया। अरूशा की बेवकूफ़ी अरूज पर थी।
तो निकालो।
चिढ़कर उससे बेपनाह हसीन चेहरे की घबराहट देखी। निकाल तो रही हूँ, मेरी कंगन को आपका कुर्ता पसंद आ गया है, अब वो डिज़ाइन देख रहा है। ऐसा करें मुझे अपना कुर्ता भी दे दें शॉल समेत। वो पूरी कोशिश कर रही थी कि बगैर उसके कुर्ते के धागे नोचे वो अपने कंगन के मोती निकाल ले। साथ ही आराम से ज़बान भी चल रही थी।
तुम्हारा दिमाग ना बिल्कुल ख़राब है।
उसकी बात पर असलान का दिमाग भुना गया। अरूशा के वही हाथ जिसके हाथ के कंगन से उसके कुर्ते में फंसे थे, जकड़ कर एक ही झटके से अपने कुर्ते से खींच लिया। अरे अरे ये क्या कर दिया, मैं आराम से निकाल रही थी ना। असलान की हरकत पर अरूशा अफसोस से चिल्लाई। जहाँ उसके कंगन के मोती फंसे थे वहाँ उसे खींचने पर वहीं से कुर्ते के धागे उधड़ गए।
तुम्हारे आराम से निकालने के चक्कर में तुम्हारी चलती ज़ुबान नहीं बर्दाश्त कर सकता था।
अरूषा के हाथ अपने हाथ से झटक कर वो उसे संजीदगी से देखता तंजिया बोला। अरूषा को बहुत बुरा लगा उसका तंज। हरी आंखें फ़ौरन नम हो गईं। वो उसके पीछे दीवानी सी हो रही है और वो आप ना पत्थर हैं, बिल्कुल रोबोट। किसी के जज्बात की आपको कोई परवाह नहीं। तेज़ी से भीगती आंखों के साथ शिकवा भी होंठों पर आ गया। साथ ही मुड़कर जाना चाहा कि अज़लान ने उसका बाजू अपने हाथ में दबोच लिया। वह हैरत से अज़लान मीर के जारहाना अंदाज देखने लगी।
ना मैं पत्थर हूँ ना ही रोबोट।
वो उसी आंखों में देखता बहुत हल्की आवाज़ से गुर्राया।
जो तुम सोच रही हो और जो तुम कर रही हो वो गलत है। अपने जज्बात और अपने दिल पर काबू रखो। उसके पीछे मत भागो जो तुम्हारा हो ही नहीं सकता। अजलान मीर बस अपनी फैमिली और अपनी बीवी के ही जज्बात की परवाह करता है, किसी गैर लड़की के नहीं। तुम सिर्फ मेरी बहन की दोस्त हो और कुछ नहीं। अब अगर कहीं तुमसे मेरी मुलाकात हुई तो ये याद रखना।
वो धीमे धीमे संजीदगी से उसे देखता और सख्ती से बोलता। अरूषा को बहुत कुछ समझा गया। वो बस साकित से उसे देखती एकदम खामोश थी। बस आंखों में दर्द उभरा और आंसू की सूरत में बह गया। इससे पहले कि वो उन आंखों के छलकते दर्द से पिघल जाता, तेज़ी से उसका बाजू अपने हाथ से आज़ाद करते हुए वो लंबे लंबे डाक भरता उन दर्द बहाती आंखों से दूर हो गया। हशम हानिया को ज़बरदस्ती खींचते हुए होटल के एक कोने में लेकर गया था, जहां नीम अंधेरा छाया हुआ था और उन्हें देखने वाला वहां कोई नहीं था। हशम पागल हो गए हो, किसी ने देख लिया ना तो प्रॉब्लम हो जाएगी। हानिया लगातार उसी गिरफ्त से अपने हाथ छुड़ाने की कोशिश में घबराई हुई सी थी।
तुम्हें देखकर तो मैं सच में पागल हो रहा हूँ। क्या कहती हो, अपना निकाह ना पढ़वा लूँ?
वो एक तरफ उसे लेकर खड़ा हो गया और अपने दोनों हाथ उसकी कमर में डालकर अपने करीब कर लिया।
वेरी फनी।
वो तभी तभी उसे हल्के से देख रही थी।
अब ऐसे तो मत देखो, थोड़ा प्यार से देख लो, जैसे और सारी लड़कियां देख रही थी।
वो शरारत से उसकी पेशानी पर टिके टीके को दुरुस्त करता बोला।
उन लड़कियों के पास जाओ ना, फिर मेरे पास क्यों आए हो?
उम्मीद के मुताबिक वो चलकर दूर होने लगी।
मैं तो बस उसी के पास आऊँगा ना जो लड़की मेरा चैन और करार लौट कर ले गई है, जिसका मैं दीवाना हूँ, जिससे मैं बेपनाह मोहब्बत करता हूँ।
खूबसूरत आवाज़ में उसका एक एक इजहार हानिया की सारी नाराज़गी बहा ले गया। उससे मुस्कुराते हुए अपनी बाहें हशम के गले में डाल दी। हशम ने उसकी कमर खींचकर उसे खुद से लगा लिया।
कसम से यार, आज इतना मेकअप करके तो अच्छी खासी गुलाबी रंग की हो गई हो और बंदी मेरी नीयत खराब हो रही है।
उसके गालों पर झुककर वो मदहोशी से बोला। बड़े हक से उसके गालों को चूम भी लिया।
बदतमीज़ कहीं के, ऐसे तो मत करो, मुझे शर्म आती है।
हानिया शर्मा कर उसकी बाहों में ही सिमटने लगी।
बट मुझे नहीं आती।
हशम ने झुककर उसकी गर्दन पर अपने होंठ रख दिए। हानिया की रगो जाम में सराहन से दौड़ गई। वो शिद्दत से उसी गर्दन पर अपने होंठों को फेरता उसे सब बुलाने लगा था। उन दोनों ने ये देखा भी नहीं कि किसी के होंठों पर बड़ी तंजिया मुस्कुराहट आई थी। उन दोनों को एक दूसरे में खोए देखकर बस मुस्कुराहट ही नहीं आई थी। वो आराम से अपने मोबाइल से उन दोनों की वीडियो भी बना रही थी।
इसे कहते हैं एक तीर से दो निशाना।
हशम को तो मुट्ठी में करूँगी ही, इस अजलान मीर को भी बताऊंगी कि बड़ा गैरतमंद बनता फिरता है। देख ले उसकी बहन क्या क्या करती फिरती है। बड़ी ही खबासत से सोचते हुए उसके चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट थी। हशम मसरूर सा अपने बालों में उंगलियां फेरता फिर से हॉल रूम की तरफ बढ़ा था। हानिया पहले ही अंदर जा चुकी थी। हानिया से हुई मुलाकात के बारे में सोचते हुए उसके होंठों पर बड़ी ही दिलनशीन मुस्कुराहट थी और सरशारी से मुस्कुराते हुए वो इतना अच्छा लग रहा था कि इस वक्त उससे कोई भी लड़की देख लेती तो अपना दिल हार बैठती। वो था ही इतना खूबसूरत, डार्क चॉकलेटी ब्राउन बाल, सुर्ख और सफ़ेद गुलाबी झलकती रंगत, ग्रे चमकती आंखें, खड़ी नाक और गुलाबी होंठ, लंबी हाइट और अच्छी जसामत। इस वक्त वो ब्लैक कोट पैंट में लड़कियों का दिल धड़का रहा था। अपनी धुन में खोया हुआ वो आगे बढ़ ही रहा था कि अपने सामने आ खड़ी हुई हस्ती को देखकर उसकी पेशानी पर बल पड़ गए। मुस्कुराहट होंठों से गायब हो गई और उसकी जगह सख्ती ने ले ली। सुर्ख साड़ी में वो बेशक शोला जवाला बनी हुई थी, मगर वो हशम शाहनवाज था, शाहनवाज खान नहीं जो हर औरत पर दिल लुटाए। कैसे हो हशम? मेरी कॉल और मैसेजेस का जवाब ही नहीं दिया तुमने। अपनी गंदी निगाहों से उसे देखती आनिया दुनिया की बदतरीन औरत लगी। साथ ही अज़लान मीर जैसे बंदे की किस्मत पर अफसोस भी हुआ। अल्लाह ने जब नेक बंदे के साथ नेक बीवी लिखा है तो ये बुरी औरत कैसे? वो सोचकर ही अज़लान के लिए तकलीफ़ से महसूस हो करने लगा। तुमने जवाब नहीं दिया। अपने बालों को एक अदा से झटक कर उसने अपने हुस्न की नुमाइश की।
मैं आपको जवाब देने का पाबंद नहीं हूँ।
वो होंठ भींच कर कहता जाने लगा। अच्छा तो फिर किसके पाबंद हो? हानिया के? हानिया के सुलग कर कहने पर वो जाते जाते रुक गया।
क्या मतलब है आपका?
चेहरे की संजीदगी और बढ़ गई। मतलब वही है जो तुम हानिया के साथ वहाँ कोने में कर रहे थे। तुम्हारे काबिल तो नहीं वो। हानिया के घटियापन से कहने पर हशम ने मुट्ठी भींच ली।
It's none of your business. वो हमारा पर्सनल मैटर है। वो जिस काबिल है ना, वो तुम्हारी जैसी औरत नहीं समझ सकती। तुम तो इस काबिल भी नहीं कि कोई शरीफ इंसान तुम्हारी परछाई भी बर्दाश्त करे। मुझे तो बस अज़लान भाई की किस्मत पर अफसोस होता है।
हशम ने आनिया की तरफ हकारत भरी नज़रों से देखते हुए गुस्से से कहा था। हम्म, बेचारे अज़लान भाई, मगर सोचो ये वीडियो अगर मैं सोशल मीडिया पर डाल दूं या सिर्फ अज़लान को दिखा दूं तो हानिया की क्या इज्जत उतरेगी तुम्हारे अज़लान भाई के साथ। आनिया ने उसकी बात का बुरा मनाए बगैर बड़ी मकारी से आंखें नचाई।
क्या चाहती हो तुम?
वो समझ गया था वो उससे अपना कोई मुतालबा पूरा करना चाहती है, इसलिए इस बार तहम्मुल से पूछा। सिर्फ तुम्हारे साथ एक रात। आनिया ने बढ़कर उसके बाजू पर उंगली फेरी। आंखों में हवस की गलीज़ सी चमक थी।
व्हाट?
वो उसे बुरी समझता था, मगर वो इतनी गिरी होगी इसका यकीन नहीं था हशम को। अपने बाजू झटक कर वो उससे दूर हुआ जैसे डंग लगा हो। मुझे खूबसूरत मर्द बहुत पसंद है हशम, और तुम में तो कुछ अलग बात है। तुम्हें हासिल करने का मुझे जुनून सा है। वो उसी चमक के साथ उसे नज़रों ही नज़रों में शिकार करना चाहती थी।
मुझे यकीन नहीं हो रहा कोई औरत इतनी कैसे गिर सकती है। तुम शादीशुदा हो, किसी की इज्जत हो, एक शरीफ खानदान का खून तुम।
वो सचमुच का शौक था। ऐसी औरत से पहली बार हकीकत में जो सामना हुआ था। क्यों, क्या तुम मर्दों के पास सर्टिफिकेट है? हर औरत से अफेयर चलाओ, उनसे रिश्ते रखो। औरत को ऐसी आज़ादी क्यों नहीं? वो भी जब चाहे किसी के साथ अपने रिश्ते रख सकती है। आनिया गर्दन अकड़ाकर उसी की बातों को दोहरा रही थी, जिन बातों को आज़ादी का नाम देकर शैतान कामयाबी से फसाद फैलाकर जहन्नुम की आग में इस आज़ादी की पैरवी करने वालों को धकेल रहा था।
शर्म नहीं आती? तुम एक मुसलमान औरत हो, एक शरीफ इंसान की बीवी। हमारा मज़हब ना मर्दों को ऐसी बेशर्मी की इजाज़त देता है ना औरतों को।
हशम की आंखों में खून सा उतरने लगा। दिल कर रहा था सामने मौजूद औरत को गोली मार दे। खुद एक लड़की से अफेयर चलाकर मुल्ला बनने की कोशिश मत करो। आनिया जैसी औरत को बस यही एक ताना देना ही आ सकता था।
मैं और मेरी मोहब्बत पाक है।
वो गुस्से से गुर्राया। मेरी चाहत भी पाक समझो। वो भी उसी हवासत से मुस्कुराई।
तुम जैसी औरत की तरफ मैं देखना भी नहीं चाहता।
वो ज़मीन पर थूकता जाने के लिए मुड़ा था। जा तो रहे हो हशम, मगर सोच कर जाना। ये मेरा मोबाइल अब अज़लान। आनिया ने फिर से मोबाइल हाथों में लेकर आखिरी कोशिश करनी ही चाहिए कि हशम ने एक झटके से आनिया से मोबाइल छीनना चाहा था और
क्या हो रहा है ये?
एक दाढ़ पर दोनों ही चौंक कर सामने खड़े अज़लान को सहम कर देखने लगे। मोबाइल छीनने की कोशिश में हशम आनिया के बहुत करीब हो गया था। अज़लान मीर की आंखों में ऐसा कुछ था कि वो आनिया से दूर हटता सर झुका गया। अज़लान देखिए, ये कमीना लड़का मेरे से ज़बरदस्ती करना चाहता था। देखिए, इसने आपकी बीवी के साथ बदतमीज़ी करनी चाहिए। अज़लान को देखते ही आनिया ने फ़ौरन पलटी खाई और एकदम से मासूम बनकर वो रोती हुई अज़लान की तरफ बढ़ी।
व्हाट? क्या बकवास कर रही हो तुम?
अज़लान को उसकी मक्कारी से खुद पर इल्ज़ाम लगाने पर शौक लगा था।
अज़लान भाई ये झूठ बोल रही है, मैंने कुछ नहीं किया।
अपने किरदार की गवाही देना कभी कभी कितना सख्त हो जाता है, कोई हशम से पूछता। वो बेयकीन निगाहों से दोनों को देखते अज़लान से घबरा कर बोला, नहीं अज़लान, ये झूठा है। कब से मेरे पीछे पड़ा हुआ था, अभी मुझे यहाँ आते देखा तो मेरे पीछे आ गया और इससे मेरे साथ। आनिया लगातार रोती अज़लान का बाजू थाम कर सारा इल्ज़ाम उसके सर पर रख रही थी।
अज़लान भाई ये झूठ बोल रही है, मैं मैं, मैं
हशम की शक्ल पर घबराहट बढ़ती ही जा रही थी। कुछ कहने की कोशिश में ज़बान लड़खड़ा सी गई। नहीं अज़लान, मेरा यकीन करो, मैं तुम्हारी इज्जत हूँ और इसने तुम्हारी इज्जत पर हाथ डाला है। वो उसका बाजू थामे रोती हुई उसे भड़का रही थी। अज़लान ने आनिया को किनारे करते हुए हशम की तरफ बढ़ा।
मैं गुनाहगार नहीं हूँ।
हशम की आवाज़ में अब नमी सी खुली थी। अज़लान ने एकदम से हशम का गिरबान थाम लिया।
अच्छा तो तुम गुनाहगार नहीं तो फिर तुम यहाँ क्या कर रहे थे? इससे फ़ोन क्यों छीन रहे थे?
बस इतना पूछना था कि हशम साकित हो गया। अपनी और अपनी मोहब्बत की इज्जत का भी तो ख्याल था। खुद रुसवा होना मंजूर था, मगर हानिया का नहीं।
बोलो, जवाब दो हशम, मुझे सच सुनना है।
वो उसका कॉलर जकड़ते उसे घूर रहा था।
मैं कुछ नहीं कहूँगा, आपको मारना है ना, मुझे मार ले।
अज़लान ने हशम की किरपान थामे थामे उसे घूरा था। उस लड़के की आंखों में सब कुछ था मगर हवस नहीं।
वो ये पहली बार था कि अज़लान के दिलो दिमाग ने पहली बार आनिया के खिलाफ गवाही दी थी।
सच क्या है हशम?
एक निगाह रोती हुई आनिया को देखकर उससे हशम सख्ती से पूछा। हशम ने कोई जवाब नहीं दिया, बस उसे देखते हुए अपना सर झुका लिया। देखिए अज़लान, इसके पास कोई जवाब नहीं है। हशम की खामोशी ने आनिया को और भी शेर कर दिया। अज़लान ने सर झुकाए हशम को देखा और फिर आंसू बहा दी आनिया को। नदामत से सर झुकाए खड़े उस लड़के पर यकीन करे या मकारी की बू देते उन आंसुओं पर। हशम को उसने आनिया से सिर्फ मोबाइल छीनते देखा था। वो क्यों उसका मोबाइल छीन रहा था?
आनिया, अपना मोबाइल मुझे दो।
हशम के गिरबान थामे हुए ही उसने एक हाथ से आनिया से मोबाइल मांगा। घबराने की बारी अब आनिया की थी। वो आराम से मोबाइल दे देती अगर वो पाक दामन होती मोबाइल में उसके भी राज से।
आनिया, मोबाइल दो मुझे।
वो इस बार बहुत सख्ती से बोला। हशम, आनिया को मोबाइल देना ही पड़ता कि एकदम से अरूशा वहाँ दौड़ते हुए आई थी। उसके साथ हानिया भी थी। अज़लान मीर, आपकी हिम्मत कैसे हुई मेरे भाई का गिरबान थामने की? वो तीर की तरह से उन दोनों के पास आ पहुंची थी और दूसरे ही पल उससे पूरी जारहियत से अज़लान के सीने पर हाथ रखकर उसे धक्का दिया था। धक्का इतना ज़बरदस्त था कि अज़लान ज़रा सा पीछे की तरफ हिल सा गया था। हाथ तोड़ दूंगी आपके, अगर आपने फिर कभी मेरे भाई को हाथ लगाया। वो शेरनी की तरह हशम के आगे खड़ी उसे देखते हुए गुर्राई थी। अज़लान मीर को उसकी आंखों में अजीब सी वहशत भरी दिखाई दी थी। उन आंखों में उसके लिए इस वक्त एक ज़रा भी प्यार नहीं था। तुम कौन होती हो अज़लान के हाथ काटने वाली? अपने भाई की करतूत तो देखो, मेरे साथ बदकारी करने की कोशिश कर रहा था। आनिया अपना मोबाइल बच जाने पर पुरसुकून हो चुकी थी। उससे बड़े जहरीले अंदाज में दोनों बहन भाई को देखा। आनिया ने अपने मुंह पर हथेली रख ली। हशम वहीं फर्श पर बेबसी से बैठ गया और अज़लान बस खामोशी से अरूशा के चेहरे पर छाई नफरत के एहसास को देखे जा रहा था। कुछ नहीं कर रहा था वो, समझी तुम? मेरा भाई नहीं, तुम झूठी हो, मक्कार हो, गंदी औरत हो और अपने शौहर को इस मकारी भरे आंसू से तुम धोखा दे सकती हो, मुझे नहीं। वो चिल्लाते हुए जैसे अपने हवास में नहीं थी। ए लड़की, लगाम दो अपनी ज़बान को, मेरी बेटी पर गलत इल्ज़ाम लगा रही हो। जाने कैसे चाची और माँ जी को भी खबर हो गई थी। अरूशा के जुमलों पर चाची करीब आती भड़क कर बोली थी। माँ जी को समझ में ही नहीं आ रहा था कि आखिर मामला क्या है। नहीं दूंगी लगाम, मेरा भाई पाक है, बिल्कुल पाक। अगर आप में से किसी ने भी मेरे भाई पर इल्ज़ाम लगाया ना तो मैं सबके मुंह नोच लूँगी। वो शेरनी की तरह गुर्राती ज़मीन पर चुपचाप सर झुकाकर बैठे हशम के पास बैठ गई। हाशू, मैं आ गई हूँ ना, मैं बचाऊंगी तुम्हें। मेरे होते हुए मेरे भाई का कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। वो उसका सर थाम कर ऊंचा करती दीवानी सी लगी थी अज़लान मीर को।
आशू,
वो उसके हाथों को थाम कर एकदम से रोया था।
मैंने कुछ भी नहीं किया आशु, कुछ नहीं।
चुप, एकदम चुप। मुझे मेरे भाई पर यकीन है। मेरा भाई बहुत मासूम है और ये दुनिया एक भेड़िया। मैं हूं ना, मैं बचाऊंगी तुम्हें इन भेड़ियों से। सारी दुनिया भी तुम्हें गलत ठहरा दे, मैं अपने भाई को कभी गलत नहीं समझ सकती। मैं जानती हूँ वो औरत कैसी है, उसने सबको धोखा दिया हुआ है। उसके शोहर की आंखों पर पट्टी बंधी है। वो अपने शोहर को बहका सकती है मगर हमें नहीं। वो रोती जा रही थी और कहते हुए हाशिम के बहते आंसू को साफ करती जा रही थी। अज़लान को जैसे शर्मिंदगी के एहसास से घेर लिया। सामने बैठे वो बहन भाई कहाँ से गुनाहगार लग रहे थे। उसने एकदम से चाची के साथ लगी रोती हुई आनिया को देखा। ड्रामे कर रहे हैं दोनों बहन भाई, आखिरकार शाहनवाज खान की औलाद है, रंग तो दिखाएगा ही हूँ। चाची ने सहखंद अंदाज में दोनों बहन भाई को देखा। भाई हशम बेगुनाह है, बिल्कुल पाक, वो ऐसा नहीं है भाई, वो ऐसा नहीं है। सब कुछ सुनती हानिया आखिर कब तक महबूब की रुसवाई बर्दाश्त करती। वो रोती हुई अज़लान का बाजू थाम गई। अज़लान आपकी बहन झूठी है, रंगे हाथों पकड़ा था मैंने इन दोनों को, तो उससे प्लान बनाया था मेरा मुंह बंद करवाने का। आप जानना चाहते थे ना फ़ोन क्यों छीन रहा था ये ये देखिए। आनी एकदम से चिल्लाती अपना मोबाइल लिए हुए तेज़ी से गैलरी से वीडियो निकालकर मोबाइल स्क्रीन अज़लान की आंखों के सामने कर चुकी थी। आनिया ने पहले रंग बदलती अपनी भाभी, फिर मोबाइल की तरफ देखा और फिर उससे यही दुआ की कि ज़मीन फटे और वो उसमें समा जाए। अज़लान ने पूरी वीडियो देखने से पहले मोबाइल पूरी कुव्वत से टाइल्स वाले फर्श पर पटका था। एक नज़र सफ़ेद होते चेहरे वाली हानिया फिर घबरा कर खड़े हो गए। हशम पढ़ा ली और शेर की तरह हशम शाहनवाज पर झपटा था। आप यहाँ क्या कर रहे हैं अज़लान? अपने पीछे एकदम से अरूशा की नींद में डूबी आवाज़ सुनकर अज़लान चौंक कर मुड़ा। उफ! दो उंगलियों के बीच दबी जलती सिगरेट के छोटे से शोले ने एकदम से उन्हीं दो उंगलियों को जलाया जिसमें उसे सिगरेट को दबाया हुआ था। पहले अरूशा की आवाज़, फिर सिगरेट की जलन से एहसास हुआ कि वो गुजर चुके माजी में ऐसा खोया हुआ था, हाथों में दबी जलती सिगरेट भी पीना भूल चुका था। क्या हुआ, जल गया? अरूशा उसे हाथ झटक कर सिगरेट फेंकते देखकर बहुत घबरा कर आगे बढ़ी, मगर खुद उसकी ही चीख निकल गई। जल्दी जल्दी बढ़ने में अज़लान ने जो जलते सिगरेट के टुकड़े को फेंका था, उसी सिगरेट पर उसने अपना नंगा पाँव रख दिया था। वो अपना पाँव उठाकर तड़प कर रोने लगी। अज़लान अपनी जलन का एहसास भुलाकर उसकी जलन पर तड़प कर तेज़ी से उसके पास आया।
पागल, नंगे पाँव क्यों चलती हो?
वो उसे डपट कर वहीं नीचे पंजों के बल उसके पास बैठा था। अरूशा के पाँव अपने सानों पर रखकर उठाकर देखने लगा। सिगरेट का जलता टुकड़ा उसके तलवे से ज़रा ऊपर पंजों के करीब चिपका हुआ था। अज़लान ने फ़ौरन वो टुकड़ा हाथ से झाड़कर उसके पाँव से हटाया था। इतने वक्त में अरूशा बस हाय हाय करती रो रही थी।
ज़रा जो तुम में अकल हो।
उस पर वो खफा होता यूं ही उसके पाँव उठाए हुए खड़ा हो गया। वो गुड़िया की तरह उसे गोद में उठाकर बैल्कोनी से रूम में आकर वॉशरूम की तरफ चला आया। वॉशरूम में एक तरफ रखे बाथ टब पर उसे बैठाकर वो फिर से पंजों के बल उसके सामने बैठ गया। हैंड शावर चलाकर वो उसके पाँव पर ठंडा पानी डालकर जलन कम करने की पूरी कोशिश में था। बार बार उसके पैर उठाकर धोता और झुककर देखता भी था। सर्द पानी की सर्दी ने अरूशा को बड़े आराम पहुंचाया था। सारी जलन दूर हो गई थी। अब वो बाथ टब पर बैठी फिक्रमंद होते अज़लान मीर को मुस्कुरा मुस्कुरा कर देख रही थी। मगरूर सा, जल्लाद सा देव, इतना मेहरबान सा बना, मोहब्बत से भरा, उसके कदमों में उकड़ू बैठा, उसके जले हुए पाँव पर हैंड शावर से पानी डाल रहा था। अज़लान के चेहरे पर उसकी इतनी छोटी सी ही जलन से इतनी फिक्र आ गई थी।
क्या ज़रूरत थी वहाँ आने की? ऐसे तो कभी तुम्हारी नींद नहीं टूटती, आज क्या स्पेशल हो गया था? पाँव जला डाला।
पानी डालता, हवगी से पाँव देखता, ऐसी प्यार भरी डांट डांटता अरूशा को बेहद प्यारा लगा। मेरे लिए तो बहुत ही स्पेशल था आज। बहुत चहक कर वो बोली। अज़लान सर उठाकर अरूशा का चमकता चेहरा देखने लगा। आपको बेड पर नहीं देखकर मुझे डर लगा, जाने कहाँ छोड़कर चले गए थे मुझे। अज़लान के देखने पर मुस्कुराकर वहाँ आने की वजह बताई।
ये ख्याल ही निकाल दो कि मैं तुम्हें कभी छोड़कर कहीं जाऊँगा। बस वो सिगरेट की तलब हुई थी इसलिए बैल्कनी में चला गया। बेडरूम में रहता तो तुम्हें ही मेरा सिगरेट पीना अच्छा नहीं लगता।
अपनी बात कहकर उससे फिर से उसका पाँव उठाकर देखा। इतनी सिगरेट मत पिया करें अज़लान, नुकसानदेह होती है। वो जानती थी उसे रोक टोक नहीं पसंद, मगर फिर भी कह दिया।
ओके, कोशिश करूँगा कम करने की।
अज़लान मीर के बुरा माने बगैर कहने पर अरूशा को खुशगवार हैरत हुई।
जलन कम हुई अब?
अज़लान ने बहुत प्यार से उसके पाँव को थामते हुए पूछा। अब बिल्कुल नहीं है। रूशा ने शरारत से ज़रा सा झुककर हैंड शावर से बहते पानी की चपेटें अज़लान की तरफ उछाल दिए। उसकी शरारत पर अज़लान ने बदले में शावर उठाकर उसके चेहरे की तरफ कर दिया। अल्लाह नहीं अज़लान। रात का वक्त और इतना सर्द पानी, लम्हों में वो कांप सी गई। साथ ही खफा होकर हंसते हुए अज़लान से खींचकर शावर लिया था और शावर का रुख अपने पाँव के पास बैठे अज़लान की तरफ कर दिया। उसे भी भिगा कर उससे अपना बदला पूरा कर लिया।
अरूशा की बच्ची बताता हूँ मैं तुम्हें।
अरूशा उसकी धमकी पर शावर हाथ से फेंक फाँक कर बाथ टब से उठकर भागने को हुई थी कि अज़लान ने एक पाँव बाथ टब में रखकर और दूसरा वॉशरूम के फर्श पर टिके हुए उसे वहीं बाथ टब के अंदर खींच कर बिठा दिया और हैंड शावर उठाकर उसके सर पर पानी की बौछार कर डाली थी। अरूशा अपने हाथ, चेहरे और सर पर उठाए हुए भीगने से बचने की कोशिश कर रही थी, मगर इस बार उसने अरूशा को पूरा भिगो कर ही दम लिया था।
कहो, कैसा लगा मेरी जान?
हैंड शावर बिना बंद किए हुए उससे झुककर अरूशा से शोखी से कहा। अरूशा ने बस गुस्से से सर उठाकर अज़लान को देखा, फिर उसकी लंबी टांग खींचकर उसे बाथ टब में गिराया था। अज़लान संभलने की कोशिश करते हुए भी फिसल कर उसी बाथ टब में पूरा लंबा हो गया।
और अब बारी अरूशा के हाथ में थी। वो उसके ज़ानों पर बैठी पूरी तरह से अज़लान मीर पर पानी डालती खिलखिला रही थी। अज़लान ने उठते हुए एकदम से उसके दोनों हाथ जकड़कर उसे अपनी तरफ खींच लिया। वो लड़खड़ा कर वहीं उसके सीने पर पूरे वजूद से गिरी थी। हाथ से शॉवर छूटकर अब बाथ टब में भरे पानी को और भी लबोलब भर रहा था।
अब बताओ क्या सज़ा दूँ इस शोखी पर?
उसकी कमर पर गिरफ्त मजबूत करते हुए वो अरूशा की बोलती बंद कर चुका था। पूरे बदन में लर्जिश खुदा जाने सर्द पानी से शुरू हो गई या अज़लान मीर की काली आंखों की बेबाकी से। अज़लान पर उसका भीगा भीगा रूप देखकर दीवाना सा हुआ था। वो पानी में भीगी हुई उसके हवासों पर चढ़ चुकी थी। उसकी गर्दन जकड़ कर अज़लान ने अरूशा का चेहरा अपने चेहरे पर झुका दिया। अरूशा आंखें बंद किए उसके शानों को जकड़ चुकी थी। बाथ टब में पानी भरता हुआ फिर वॉशरूम के फर्श पर बहने लगा था, मगर अज़लान को कोई होश ही नहीं था। उसे तो ये भी होश नहीं था कि उसकी शिद्दत से अरूशा की सांसें भी थम रही थीं। अरूशा आंखें बंद किए उसके होंठों की और हाथों की गुस्ताखियाँ झेल रही थी।
आइंदा से अज़लान मीर के जज्बात को भड़काने वाली इतनी प्यारी शरारत मत करना, वरना झेलना तुम्हें ही पड़ेगा।
जब अपनी मर्ज़ी हुई तभी उसने उसके होंठों को अपनी कैद से आज़ाद करके कहा था। अरूशा की ज़ुबान गुंग हो गई थी, बल्कि गालों पर गिरी लरज़ रही थी। वो इस हाल में उस पर क़यामत बनकर टूट पड़ती। इससे पहले ही अज़लान ने उसे थाम कर बाथ टब से निकालना ही बेहतर समझा था। जैसे ही वो उसे अपने साथ लगाए हुए बहुत एहतियात से बाथ टब से बाहर निकाला, अरूशा खुद को छुड़ाती इधर फिसलती उधर लड़खड़ाती वॉशरूम से भागते हुए निकली थी और वो उसकी हालत से लुत्फ़ उठाता बालों में हाथ फेर कर खुमारी से हंसा था। एक मदहोशी थी जो जिस्म व जां में चढ़ती हुई बेखुद कर रही थी।
सिर्फ होंठों के जाम पीकर ये हाल है अज़लान मीर, तब क्या होगा जिस दिन।
मेहवर आंखों को बंद करके उससे अपने बालों में हाथ फेरते हुए मुड़कर बाथ टब की तरफ देखा। तभी उसकी नज़र खुले शावर पर और बहते हुए पानी पर पड़ी तो जल्दी से भरकर उसने टब बंद किया था।